आज अको इस वीडियो मा हमी बीबियास फर्स्ट एर को फाइनेंचिल एकाउंटिंग और फाइनेंचिल एनालिसिस को जुन से चाट्टर रहेको छा एकाउंटिंग फर इन्मेंटरेज एन कास्ट अब गूड सोर्स तेसको सालूसन गरने छां रा क्वेशन को रूपमा मैले 2079 क्वेशन नंबर टुबेल लियेको छू यो 10 माक्स मा सोदनेस नां भावना रहेको छा बड़ी रहेको छा तो इसले आमले प्राक्टिस गरें वने इजिली साल्व गारना सकीन छा अब जाम इसको सालूसन तरफ दी इंटरप्राइज प्रवाइज प्रवाइड यू दा फॉलिं इन्फरमेशन रिलेट तो दे इन्वेंटरिस फार जन्वारी 2022 वने को छा वन मा बिगनिंग इन्वेंटरिस साथ से उनिटस एड़ दरेट 10 इस बने को छा 11 मा पर्चेस गरे को छा तेसपशी 17 मा शोल्ड 20 मा पर्चेस 17 मा पर्चेस तेसपशी आमरो 31 मा शोल्ड चर 31 स्टक बेरिफिकेशन डामेज छा तेसे गरी रिक्वार मा बने को छा आमिलाए रिक्वार मा इन्वेंटरि एन्वेंटरि और कोस्ट अब गूल्ड शोल्ड निकालना बनेखो छा अंडर गैशी पर्चेस फिपो मैथड, कास्ट अबना को छा perpetual inventory system बनचा बने हैमितेस में टेबल बनावनु परशा बने periodic inventory system मा हैमिले टेबल बनावनु परदैना तिस्टे करी हैमिले बी नम्र मा बने को छा income statement using both method assuming operating expenses 5,000 and estimated tax 25% बने को छा अब एट फर्स्ट हैमिलेश को इंडिंग एन्मेंटरी रा cost of goods sold निकालाउं द्विटे मैथड यूज़ गर रा, इंडिंग इन्वेंटेर रा, कस्ट अब गूट सोल निकालाउं, एड फर्स्ट मैं ले फिफो मैथड यूज़ गर छू, फिफो मैथड माँ आमले क्ये गरनू परेवता, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट मैथड माँ, रा, क्वेशन को रूब मैं हमरो 2079 को क्वेशन ले हैरनु वाला, तिसको क्वेशन माले लिएगा छू, बहने अब अब गराउं, फिफो मैथड माँ हमी जाउं, एड फर्स्ट, अंडर, एफाई एफो, मैथड, फिफो मैथड, फिफो मैथड माँ हमरो क्ये सता, कोस्ट अफ इंडिंग इन्वेंटरी निकालना मने कोछ, अब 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 अ इन्डिं इन्वेंट्री था अनु परेयो at first हामले cost of इन्डिं इन्वेंट्री निकालना को लागी इन्डिं इन्वेंट्री निकालना परेयो तेस पसे हाम्रो cost of goods sold cost of goods sold को formula होंच cost of goods available for sale minus cost of इन्डिं इन्वेंट्री होंच हामले यानी रहा formula होंच और है हमिले हे रहें बने... यहाश्थ आमिले , स्मक् के निकालनों पर्योंताぎ , था कॉस्ट अफ इंडिंग इन्वेंटरी कि निकालना को लागी , वर्ट आप रेंड़ सेयल cost of Indian inventory निकालनाको लागी first fall चाहिए है मिलाई cost of goods available for sale cost of goods available for sale चाहिए हमरा available for sale कती चतक कती उनिट को हमिशंगा item हरु चतक कुन-कुन हमरो beginning चाहिए कुन-कुन purchase गरेको चाहिए बनर हमले निकालाउं at first हमिशंगा भागो inventory निकालाउं तेस्पस हमिशंगा चाहिए हरेव भने question माँ हरेव भने हमिशंगा यानिरा क्ये चाहता 700 units को हमरो कती चाहता 10 rupees को दरले beginning भयो यानिरा purchase गरेको inventory अब थप चाहूं purchase 1000 गरेको चा 14 को दरले तेस्पस हमिशंगा पर्चेस गरेको चा 500 units 14 को दरले तेस्पस हमिशंगा यानिरा purchase गरेको चाहिए purchase गरेको चाहिए यो अमरो beginning inventory प्लस पर्चेस लाए मिशंगा जोड़ साहूं beginning inventory प्लस पर्चेस होने गर्षा cost of goods available for sale को लागी अब यानिरा 700 units into 10 रुपीज प्लस 1000 units into 14 प्लस 500 into 14 प्लस 200 into 15 को दरले रहे को चाहिए हमरो यानिरा निकाले मुँबने हमरो cost of goods available for sale को तेस्पस रुपीज यो हमले गर्यों हने 31,000 आऊशा तेस्पस हमिले निकालनू पर्णे हन्छे units available for sale units available for sale निकालनू पर्यो हमिशंगा units available for sale कती छता आवा sales को लागी हमिशंगा भागो units हरू यानिरा के छता units available for sale को लागी हमिशंगा कती units सता यानिरा हे रहाँ 700 प्लास 1000 प्लास 500 प्लास 200 योनिट्स के सता available for sale रहेगो सामरो हमिशंगा यानिरा कती होनि बता 700 प्लास 1000 प्लास 500 प्लास 200 गर्दखेरी हमिशंगा यानिरा 1775 योनिट्स के सता इभाइलेबल फर sale शा 24 योनिट्स एभाइलेबल फर sale रहेगो सा यानिरा एस पसे हमिले एसमा के निकालनों पर्णे अंचता इंडिंग इन्वेंट्रे निकाल शाओं अब इंडिंग इन्वेंट्रे गराऊं इंडिंग इन्वेंट्रे इक्वाल टू हमिरे की गर्णा सिंचता योनिट्स एभाइलेबल फर जुन चाई आको छ तेस बाटा sold unit रहा damage unit घटाऊं दाखेरी आमरो इंडिंग इन्वेंट्रे आऊंचा आमिशंग बागो 24 unit हो अब आमिशंग जुन जुन कर आरू बेच छाँ त्यो माइनस गर छाँ रहा जुन कर आरू लास भागो छ त्यो गटाऊंचा बने पची बाच्य का हैमरो की होंचा त्यों इंडिंग इन्वेंट्री आमिशंग बिगिनिंग रा पर्चेच गर रहा आऊंचा बने शेल गरे रहा डामेज भाए रहा बाई राजांचा रा लास्टाम अजत्ती बहुट छा त्याओ इंडिंग इन्वेंट्री ऋनिट एभाइलेवल फर सेल इभाइलेबल फर सेल उनिट एभाइलेबल माईनस उनिट सोल बेचल को इट माईनस हामरो profound यूनिट्स डामेज की गर शाँऊ फटा माइनस गर चाहूं । अब यानिरे हेरेवं वने हमरो मयुणिट एभाइलेबल forello ल्झेल वने को 24 यूणिट्स रहेको छा, एसमा यूणिट्स शोल्ड गरहूं युनिट शोल्ड लाइक गरूंता माइनस गरूं मिले कोती बेचे शाँता यानिर शोल्ड बनेगो 500 युनिट मात्र रही छा आरको चा 12 युनिट बनी शोल्ड गरेको रही छा तेसे गरी 12 माइनस 5 बह्यो आरको शोल्ड शाई ना बने बेरिफिकेशन लस चे डामेज चे पचास रही छा बने पचे आमरो सोल्ड माँ 12 प्लस 5 से 17 आयो माइनस पचास आयो यानिर हेरों भने आमरो के बह्यता यानिर बारसे माइनस 5 युनिट्स माइनस डामेज पचास युनिट्स माने पचे इन्डिंग इन्मेंट्री 650 युनिट्स रही छा हमरो 650 की होते इन्डिंग इन्मेंट्री हो तेस पचे हमिले अब यानिर हेरों अब हमरो कस्ट अफ इन्डिंग इन्मेंट्री निकालना गला आगी के गरना सकीन छात यानिर इन्डिं इन्वेंटरी इनटू, क्ये ले इन्टू गारना सक Mickie媽, बनदखिरी हम प्राइश के ले बस दो रहई छ higher, तिसली गारना सकी मिले इनटू गारना सक uncont, अब अड़् फर्स्ट्रामी किया गआउंता यानि रेται कारूं है ॆ हमिवर्ड मेंट्रीकिया हुआ दो सावन्स गैए गैवर्णिया कारूर्णिया हमिकल स्दपत्रिम लम ख़ा गMore ख़ा खिया 12102 ये वित्र, साथ से वित्र पर्योँ। शुचे पचास यूनिट्स लाए इंडिंग इन्वेंटरी माननि हो गने शुचे पचास गर्द अजी पचास त बच्छानी। शो हमने 10 लेक्ये गानू पर्यों, मल्टिपलाई गानू पर्यों। सो ये निरे हेरो मने इंडिंग इंवेंटरी 650 इंटु 10 गर्द खेरी रुपीज माँ 6500 आऊंछा जो हैमरो cost of इंडिंग इंवेंटरी होना आऊंछा एकोडिंग टु लीफो मैथड cost of goods sold पनी निकालना भनेको छा so cost of goods sold इक्कोल तु cost of goods sold इक्कोल तु आमरो cost of goods sold इक्कोल तु क्या हन्छा था cost of goods available for sale cost of goods available for sale minus cost of ending inventory हन्छा cost of goods available for sale minus cost of इंडिंग इंवेंटरी हन्छा so यानिरा हेरेव हने cost of goods available for sale आमरो कती आखो छा बन्देखरी 31,000 आखो छा यानिरा हेरेव हने आमले देहना सकिन्छा यानिरा 31,000 आखो छा तेसपसे cost of इंडिंग इंवेंटरी हामरो 65 आखो छा अब यानिरा क्या गर्ना सकिन्छा 31,000 माइनस 65,000 गर्यों हने रूपीज यानिरा 24,500 के आखो छा आमरो cost of goods आखो आखो छा यानिरा क्या गर्ना सकिन्छा cost of इंडिंग इंवेंटरी रो cost of goods निकालना सकिन्छा यो plus 2 plus bbs का इस्टों अरला है बनी एकदमई उपयोगी रहेको छा बने अब हैमी weighted average method निकालाँ जुन्चे weighted average method रहेको छा इसको हैमी क्या गर्शा ता अब इसको cost of goods रो cost of इंडिंग इंवेंटरी निकाल छाओं अब हमी weighted average method अनुशार जाओं weighted average method मा weighted average method मा हमीले की गर्णू पर्णे होंच ता इसको average निकालनू पर्णे होंच average कती निस्खीन छा तेवकर हरू हमीले निकालनू पर्णे होंच cost of इंडिंग इंवेंटरी इक्वाल टू होंच हम्रो इंडिंग इंवेंटरी उनिट्समा होंच अनि छे WAC बाट मुल्टिप्लाइ गर्णू पर्णू weighted average cost निकालनू पर्णे होंच तेश्पसी यानि रहा हमले की गर्णा सेंच ता cost of goods available for sale cost of goods available for sale तेश्पसी याम्रो तला होने गर्णा यानि रहा units available for sale units available for sale होंच ये शेरे याम्रो की निस्खिंच दा WAC average निस्खिंच weighted average cost निस्खिंच cost of goods available for sale याम्रो cost of goods available for sale कती आगो चाता 31,000 31,000 divided by unit available for sale हम्रो कती आगो चाता unit available for sale 24 units यानि रहा average हेरे होंच average कती होना होंच रूपीज 12.9167 रूपीज अब निकालाउं cost of ending inventory cost of ending inventory निकालाउं cost of ending inventory equal to ending inventory into S माचे WAC हम्रो कती रहेको चाता हम्रो ending inventory यानि रा i सगेको चा 650 units into WAC 12.9167 हम्रो यानि रूपीज मा calculate गर यानि कती बहेता multiply गर रूपीज 8396 सुनी बहेता cost of goods sold cost of goods sold cost of goods sold cost of goods available for sale cost of goods available for sale तेस्पासी माइनस गर चाहा हमी cost of ending inventory हम्रो cost of goods available for sale बहने रा कती आको चाता 31,000 हम्रों क्ये गर नूपरेता यो 31,000 राखनू पर्यो 31,000 रो cost of ending inventory जुन चाहा हम्रों कती आको चाता 8,396 सो 31,000 माइनस 8,396 गर दा खेरी यानिर हम्रों cost of ending inventory आऊँछ cost of ending inventory कती आवनी भायता हम्रों क्ये बनावना बनेको चाहा बन्दा खेरी हम्रों यानिर income statement under both assuming operating expenses 5000 and estimated tax 25% बनेको चाहा अब इसको लागे हम्रों comparative income statement बनावनु परने हुँच दुटैको हम्रों क्ये गवनु परने हुँच था income statement बनाव comparative income statement एवटा क्ये गवनु पर्यों था हम्रों last in first out method आरको WSC method weighted average method तेस्वश हम्रों यानिरा रहेको चा sales sales की रहेको चा यानिरा 1200 units इन्टी गवनु पर्यों 21 को दर्ले plus 500 units 26 को दर्ले multiply गवनु पर्यों अब हमलाई के देगो चाता यानिरा यानिरा देगो चा sales sales के देगो चाता यानिरा हेरें भने हम्रों at first यानिरा 1200 units 1.20 को दर्ले तेस्पसि हम्रों 500 units 26 को दर्ले देगो चाता भने पचि sales निस्खे हो sales कती निस्टी इन्छाता येती गवर दाया हमले क्याल्कुलेटर माद थीचेव भने हम्रों sales कती आउंचाता sales आउंचा हम्रो 3800 200 येता तीरा 3800 200 आर्को तीरा आउंचा तेस्पची हम्रों less के गवर शांता cost of goods sold cost of goods sold cost of goods sold अब cost of goods sold दोईटा आको फरक फरक आगो शा यानि रहेरे मने हम्रो cost of goods sold क्या आगो शाता according to LIFO method last in first out method cost of goods sold आगो शा हम्रो 24,500 24,500 तेस्पची हम्रों W.S.C. को आगो शा cost of goods sold 22,600 आगो शा तीरा लाए लेखाऊं अब less में हम्रों क्ये भ़्याता यानि रहेरे 24,500 S.C. 22,600 4 होनी भ़्यो अब दुटेले गटाईशो के पची हम्रों आगो शाता यानि रहा gross profit आगो शा gross profit अब यो गटाऊं दा हम्रों कोती आगो शाता इताक कु 13,700 आरको शाइन 15,500 शानब्य आगो शाइन तेस्पची हम्रों इसमा और शान दुटेले हम्रों यानि हम्रों 5000 मानना भनेगो छो टाक्स 25% मानना भनेगो छो दुइटे में हमी 5000 की गर्छाऊं तो लेस गर्छाऊं 5000 लेस गर्छाऊं अब दुइटे को 5000 लेस गर्दी शेके बची नेट इनकम बीफोर टाक्स आउंशा टाक्स बंदा पोईला को आउंशा यो 8700 होनी भाँ देश पसी यो कती भाँता 10596 होनी भाँ अब हमी लेस के गर्छाऊं चाता इस्टीमेटेड टाक्स एड़दा रेट 25 पर्चेन गरेगो भनेगो छाऊं अब हमी इसको 25 पर्चेन निकाल साऊं क्याल्कुलेटर माँ 25 पर्चेन गरेगोने इसको बैलू कती आउंशा ता 8700 को 25 पर्चेन हामरो हुनी भाईव एककाई 55 पर्चेन गरेगो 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 इसको आउंशा बैलू यानिर को 2700 कोर्चेन गरेगो एककाल साऊं इंकम अध्वा नेट प्राफिट बान्ष एसरे हमले इंकम स्टेट्मेंट लाए कम्प्लीट गर्णा सकीन्ष इक्जाम को पोईंट अब भियुमा यो हिसाप पनी इंपोर्टेन रहे गोच्छ एसवाट अपनी हमरो 10 माक्समा सोधने गर्णा को पाइन्ष शो यहले प्राक्